दादी नानी के घरेलू नुस्खे अपनाएं, जीवन को स्वस्थ बनाएं। कान के दर्द के लिए प्याज पीसकर उसका रस कपड़े से छान लें, फिर उसे गर्म करके चार बूंद कान में डालने से कान का दर्द समाप्त हो जाता है। दांत के दर्द के लिए हल्दी एवं सेंधा नमक महीन पीसकर उसे शुद्ध सरसों के तेल में मिलाकर सुबह शाम मंजन करने से दांतों का दर्द बंद हो जाता है। दांतों के सुराख के लिए कपूर को महीन पीसकर दांतों पर उंगली से लगाएँ और उसे मलें। सुराखों को भली प्रकार साफ कर लें, फिर सुराखों के नीचे कपूर को कुछ समय तक दबाकर रखने से दांतों का दर्द निश्चित रूप से समाप्त हो जाता है। बच्चों के पेट के कीड़े के लिए छोटे बच्चों के पेट में कीड़े हों तो सुबह एवं शाम को प्याज का रस गर्म करके एक चम्मच पिलाने से कीड़े अवश्य मर जाते हैं। धतूरे के पत्तों का रस निकालकर उसे गर्म करके गुदा पर लगाने से, चुनने से आराम हो जाता है। गिल्टी के दर्द के लिए प्याज पीसकर उसे गर्म कर लें, फिर उसमें गौमूत्र मिलाकर छोटी सी टिकरी बना लें। उसे कपड़े के सहारे गिल्टी पर बांधने से गिल्टी का दर्द एवं गिल्टी समाप्त हो जाती है। पेट के केंचुए एवं कीड़े के लिए एक बड़ा चम्मच सेम के पत्तों का रस एवं शहद समभाग मिलाकर प्रातः, मध्याह्न एवं शाम को पीने से केंचुए तथा कीड़े चार पाँच दिन में मरकर बाहर निकल जाते हैं। छोटे बच्चों को उल्टी दस्त के लिए पके हुए अनार के फल का रस गुनगुना करके प्रातः, मध्याह्न एवं शाम को एक एक चम्मच पिलाने से शिशु वमन अवश्य बंद हो जाता है। कब्ज दूर करने हेतु के लिए एक बड़े साइज का नींबू काटकर रात्रि भर ओस में पड़ा रहने दें। फिर प्रातःकाल एक गिलास चीनी के शरबत में उस नींबू को निचोड़कर तथा शरबत में नाम मात्र का काला नमक डालकर पीने से कब्ज निश्चित रूप से दूर हो जाता है। आग से जल जाने पर के लिए कच्चे आलू को पीसकर रस निकाल लें, फिर जले हुए स्थान पर उस रस को लगाने से आराम हो जाता है। इसके अतिरिक्त इमली की छाल जलाकर उसका महीन चूर्ण बना लें। उस चूर्ण को गाय के घी में मिलाकर जले हुए स्थान पर लगाने से आराम हो जाता है। कान की फुंसी के लिए लहसुन को सरसों के तेल में पकाकर उस तेल को सुबह, दोपहर और शाम को कान में दो दो बूंद डालने से कान के अंदर की फुंसी बह जाती है अथवा बैठ जाती है तथा दर्द समाप्त हो जाता है।
कुकर खांसी के लिए फिटकरी को तवे पर भून लें और उसे महीन पीस लें। तत्पश्चात फिटकरी के चूर्ण में समभाग चीनी मिलाकर सुबह, दोपहर और शाम को सेवन करने से कुकर खांसी ठीक हो जाती है। पेशाब की जलन के लिए ताजे करेले को महीन महीन काट लें, पुनः उसे हाथों से भली प्रकार मल लें। करेले का पानी स्टील या शीशी के पात्र में इकट्ठा करें। वही पानी की खुराक बनाकर तीन बार सुबह, दोपहर और शाम को पीने से पेशाब की कड़क एवं जलन ठीक हो जाती है। फोड़े के लिए नीम की मुलायम पत्तियों को पीसकर गाय के घी में उसे पकाकर कुछ गर्म रूप में फोड़े पर हल्के कपड़े के सहारे बांधने से भयंकर एवं पुराने तथा असाध्य फोड़े भी ठीक हो जाते हैं। सिर दर्द के लिए सौंठ को बहुत महीन पीसकर बकरी के शुद्ध दूध में मिलाकर नाक से बार बार खींचने से सभी प्रकार के सिर दर्द में आराम होता है। पेशाब का बार बार आना के लिए जामुन की गुठली सुखाकर महीन पीस डालें और उसे महीन कपड़े से छान लें। प्रतिदिन तीन बार सुबह, दोपहर और शाम ताजे जल के साथ लेने से पेशाब के साथ चीनी आनी बंद हो जाती है। इसके अतिरिक्त ताजे करेले का रस नित्य पीने से भी उक्त रोग में लाभ होता है। मस्तिष्क की कमजोरी के लिए मेहंदी का बीज पीसकर शुद्ध शहद के साथ प्रतिदिन तीन बार सुबह, दोपहर और शाम सेवन करने से मस्तिष्क की कमजोरी दूर हो जाती है और स्मरण शक्ति ठीक होती है तथा सिर दर्द में भी आराम हो जाता है। अधकपारी का दर्द के लिए कपूर तथा मलयगिरी चंदन को गुलाब जल के साथ घिसकर गुलाब जल की मात्रा कुछ अधिक रखें। नाक के द्वारा खींचने से अधकपारी का दर्द अवश्य समाप्त हो जाता है। खूनी दस्त के लिए जामुन की गुठली को ताजे पानी के साथ पीस छान कर चार पाँच दिन सुबह एक गिलास पीने से खूनी दस्त बंद हो जाता है। इसमें चीनी या कोई अन्य पदार्थ नहीं मिलाना चाहिए। जुकाम के लिए गाय का दूध गर्म करके उसमें काली मिर्च एवं मिश्री इन दोनों को पीसकर दूध में मिलाकर सोते समय रात को पी लें। पाँच दिन में जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा अथवा मिश्री एवं काली मिर्च ताजे पानी के साथ पीसकर गर्म करके चाय की तरह पिएँ और पाँच दिन तक स्नान न करें। मंदाग्नि के लिए अदरक के छोटे छोटे टुकड़े करके नींबू के रस में डालकर और नाममात्र का सेंधा नमक मिलाकर शीशे के बर्तन में रख दें। पाँच सात टुकड़े नित्य भोजन के साथ सेवन करें, मंदाग्नि दूर हो जाएगी। उदर विकार के लिए अजवाइन, काली मिर्च एवं सेंधा नमक, इन तीनों को एक में ही मिलाकर चूर्ण बना लें। ये तीनों बराबर मात्रा में होने चाहिए। इस चूर्ण को प्रतिदिन नियमित रूप से रात को सोते समय गर्म जल के साथ सेवन करने से मात्रा अठन्नी भर सभी प्रकार के उदर रोग दूर हो जाते हैं। मोटापा दूर करने के लिए एक नींबू का रस एक गिलास जल में प्रतिदिन खाली पेट पीने से मोटापा दूर हो जाता है। ऐसा तीन महीने तक निरंतर करना चाहिए। गर्मी एवं बरसात के दिनों में यह प्रयोग विशेष लाभदायक होता है। दोस्तों, यह उपाय आपको पसंद आए हों तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना। धन्यवाद।